गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप कैसे हैं? मुझे पूरी उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो यहाँ हस्बैंड की छुट्टी है। जब आ, उनके साहब कहीं बाहर जाते हैं तो एक दो दिन की ऐसी छुट्टी मिल जाती है। तो ये टीवी उन्होंने ही दी है। तो काफ़ी खुशी हो रही है मुझे। मेरा एक सपना था छोटा सा कि एलईडी टीवी हो जो दीवार पे लगी हो और बड़ी बड़ी पिक्चरें हों और उसमें गाने काफ़ी अच्छे और मूवी देखने को वैसे ज़्यादा शौक़ तो नहीं है मुझे, पर एक टीवी का सपना था छोटा सा, जैसे किसी कोने में होता है, मेरा भी था, जो आज मेरा पूरा हुआ और मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो हस्बैंड उसी में लगे हुए हैं, उन्होंने मिस्त्री को बुलाया हुआ है और ड्रिल मशीन से इसकी सेटिंग चालू है, सेटिंग कर रहे हैं। तो लग चुकी है, उसके बाद मेरे लिए काफ़ी काम बढ़ जाता है। तो ऐसे काम जब होता है ना तो बहुत सारे काम हो जाते हैं। तो दीवार में छेद करने की वजह से सीमेंट और ईंट की जो रेतें होती हैं वो काफ़ी गिर गई थी, पैरदान में भी काफ़ी घुस गई थी क्योंकि वो घास है की तरह था। तो मैं उसको बाथरूम में डाल के आई हूँ, उसको भी धो के डालूँगी। और रेत मट्टी काफ़ी ज़्यादा हो गया था और बेड शीट भी गंदी हो गई है, तो सारा कुछ मुझे चेंज करना है। और खिड़की पे सभी जगह पे धूल डस्ट बहुत ज़्यादा जम गया है। तो क्योंकि वो ड्रिल मशीन चलाते हैं तो काफ़ी काम हो जाता है। तो मैं झाड़ू लगा के पोछा करूँगी और थोड़ी सी कमरे की डीप क्लीनिंग करूँगी। वैसे बेड को नहीं करूँगी, कमरे की ही करूँगी। इसी बहाने जाले वगैरह ज़्यादा नहीं हैं, थोड़े बहुत हैं, तो डेली के डेली जब सफाई होती रहती है तो आसानी हो जाता है, ज़्यादा गंदगी नहीं होती है। इसी बहाने कमरा भी साफ़ हो जाएगा। टीवी लग जाने के बाद हम दोनों ने नाश्ता किया। नाश्ता करने के बाद हस्बैंड को बाहर जाना था, काफ़ी दिन हो गए थे, मोटरसाइकिल की सर्विस करानी थी, काफ़ी आवाज़ आ रही थी उसमें। तो जब ऐसे छुट्टी मिल जाती है तो बाहर के जो छोटे मोटे काम होते हैं उनको हस्बैंड कर लेते हैं।
गुड मॉर्निंग, आज हो गया है मंगलवार और अभी बारह बज गए हैं। और जब मौसम चेंज होता है तो माइंड भी चेंज होता है और शरीर भी चेंज होता है और उसके साथ साथ काफ़ी चीज़ें ऐसी लेके आती हैं जिससे हमारा बहुत कुछ चेंज हो जाता है। ख़ास करके मैं तो अभी फ़िलहाल चेंज हूँ। तीन दिन से बुखार में पड़ी हूँ और जुकाम बुखारों ने मुझे जकड़ के रखा हुआ है कि ना तुझे छोड़ के जाना नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा तू काम करती है। तो इसी बहाने मुझे थोड़ा सा रेस्ट और आराम मिल जाएगा। हस्बैंड का कहना है कि तो जब देखो कुछ ना कुछ लगी रहती है तो इसी बहाने थोड़ा सा बिस्तर पर आराम कर लेगी, नहीं तो तू तो अपनी आदत से बाज बिल्कुल भी नहीं आती है। <laughs> तो बस ये सुनने को मिला है मुझे।
पर आराम कहाँ है हम औरतों को, वो गए हैं, अब मैं काम में लगूँगी, झाड़ू, पोछा, नहाना, धोना, बर्तन, किचन सब पड़ा हुआ है, नाश्ता करके गए हैं, सैंडविच बना के गए हैं, कल लेके आए थे बन, जो वो गोल गोल होते हैं तो उनको सेक कर टमाटर, प्याज, आलू वगैरह, पता नहीं मेरी समझ में नहीं आ रहा क्या करके गए हैं, किचन पूरी फैल गई है और मुझे बस खिला के, दवाई वगैरह खिला के चले गए हैं, कह रहे बस आराम करना चद्दर ओढ़ के। तो ऐसे कहाँ चलता है चद्दर ओढ़ के आराम करने को हमारी नसीब में कहाँ है।
चलिए टीवी लगने से एक काम तो हुआ, ये भी साफ़ हो जाएगा और गंदा भी था काफ़ी, पर आलस आ जाता है ना, सारे काम हो जाते हैं और कुछ काम ऐसे ही रह जाते हैं, तो इसी के बहाने ये भी साफ़ हो जाएगा। ये बिल्कुल भी साफ़ नहीं हुआ था तो इसमें काफ़ी गंदगी निकली थी और इसको धो के मैं छत पे सुखा के आऊँगी। धूप काफ़ी अच्छी निकली हुई है तो ये भी सूख जाएगा। उसके बाद मैं पोछा लगाऊँगी क्योंकि मैंने झाड़ू तो लगा लिया है और इसको धो के सूखने के लिए डाल दूँगी तो ये सूखता रहेगा और इधर मेरा पोछा भी हो जाएगा। और पोछा लगाने से पहले जो दरवाजे थे इनमें भी काफ़ी डस्ट और धूल हो गए थे तो मैंने सोचा इस पर भी स्प्रे कर दूँ। तो स्प्रे करके उसके बाद मैं दरवाजे की भी सफाई करूँगी। तो इसी बहाने कमरा काफ़ी साफ़ हो जाएगा और अच्छा भी लगेगा, नीट एंड क्लीन हो जाता है तो मन भी अच्छा हो जाता है। मुझे तो बहुत अच्छा लगता है क्योंकि अगर आप पूछोगे मेरा पसंदीदा काम क्या है तो मुझे घर की साफ़ सफाई रखना, चीज़ों को अपनी जगह पे रखना और जो चीज़ें अपनी जगह पे होती हैं, घर की साफ़ सफाई होती है, नीट एंड क्लीन देख के मेरा मन और दिल बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है।
नहा लिया है मैंने और बहुत अच्छा लग रहा है, फ्रेश फ्रेश। अभी बालों में कंघा नहीं किया है और अच्छा लग रहा है, लुक बहुत अच्छा आ रहा है। और एक ये मेरा सपना था जो पूरा हो गया, कमरे में दीवार में टीवी होना मेरा एक सपना था। मेरे पास छोटी टीवी थी तो एक अच्छा सा लुक आता है ना, कुछ आपकी ख्वाहिशें पूरी हो जाती हैं, आपका कोई छोटा सा सपना पूरा हो जाता है तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और नहाने के बाद ना किस किसके नाक में खुजली होती है, मेरे तो होती है। पर ये सब है, पर लुक अच्छा आ रहा है कमरे का, बहुत ज़्यादा अच्छा है। ये मेरी बेटी के लिए सरप्राइज़ है क्योंकि उसको नहीं पता था कि टीवी लग रहा है, वो स्कूल से आएगी तो उसके लिए सरप्राइज़ है। आ, अभी किचन साफ़ नहीं किया है, थक गई हूँ काफ़ी, डीप क्लीनिंग ही कर देती हूँ, मेरी कुछ आदत ही ऐसी है। तो गैलरी भी साफ़ हो गई है और किचन साफ़ करती हूँ और पपीता रखा हुआ है, पहले उसको काट के खाऊंगी। थोड़ा शरीर में एनर्जी तो होनी चाहिए काम करने के लिए, जितनी एनर्जी थी सुबह वो सारी ख़त्म हो गई है।
खाना खाने के बाद मैं आ गई हूँ किचन में, क्योंकि अगर आराम करने लेट जाऊँगी तो फिर सुस्ती आ जाएगी और आलस आ जाएगा, किचन मेरा रह जाएगा, शाम को बेटी आएगी और फिर ये किचन मेरा रह ही जाएगा। तो मैं लगे हाथ किचन को भी साफ़ करूँगी।
और किचन रह गया था क्योंकि मैं घर की सफ़ाई में लग गई थी तो किचन रह गया था। दूध गर्म है इस पर अभी फ्रिज में नहीं रखूँगी, मेरा आज फ्रिज में रखने का मन नहीं है, मौसम काफ़ी ठंडा सा हो रहा है, दो दिन पहले बारिश हुई थी। और पपीता रखा हुआ है, हाफ़ पपीता आ, काट के रखा हुआ था, हस्बैंड ने काट दिया था क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं चल रही थी तो उन्होंने मुझे काट के दिया था खाने के लिए और आधा रखा हुआ है तो इसको खाऊंगी क्योंकि मुझे धमकी दे के गए हैं भाई, उसका पालन तो करना पड़ेगा। मुझे बोले थे कि मैं शाम को आऊँ तो मुझे पपीता मिलना नहीं चाहिए, तो थोड़ा बहुत तो डर होना चाहिए और डर के पीछे प्यार छुपा होता है। तो दवाई भी लेनी है मुझे और आके जब ड्यूटी से आते हैं तो चेक करते हैं दवाई खाई है कि नहीं, जो चीज़ें लेके आया हूँ खाया है कि नहीं। ये चीज़ मुझे देख के काफ़ी अच्छा लगता है। अगर कोई आपका दिल से ख्याल रखता है, आपकी फ़िक्र करता है, चिंता करता है, डांटता है तो उसके पीछे काफ़ी प्यार छुपा होता है। तो ये चीज़ है, पपीता यहाँ काट लिया है मैंने, पर ठंडा है थोड़ा सा तो इसको मैं ढक के रख दूँगी जब तक के लिए मैं अपने लिए चाय बनाऊँगी। अरे चाय तो मेरी एक टॉनिक है, चाय के बगैर तो मेरा काम ही नहीं चलता है। बहुत कोशिश कर लिया मैंने पर चाय मेरी नहीं छूटती है। डॉक्टर ने भी बोला था, पर मैं परमिशन लेके आई हूँ, उन्होंने बोला इलायची डाल के थोड़ा सा पी सकते हो। तो इधर ब्रेड मैंने सेक लिया है थोड़ा सा और पपीता अब मैं लास्ट में ही खाऊंगी चाय और ब्रेड लेने के बाद। तो यहाँ घी लगा के मैंने ब्रेड को, ब्राउन ब्रेड रखे हुए थे, इसकी डेट निकलने वाली थी तो मैंने सोचा खा लेती हूँ, क्यों फेंकना पड़ेगा। तो चाय और ब्रेड रेडी हो गए हैं और हस्बैंड ला ला के रखे हुए थे थोड़ी से चने। किस किस को चने पसंद है मेरी तरह, तो मुझे चने काफ़ी अच्छे लगते हैं। जो छोटे छोटे येलो कलर के होते हैं उन पर थोड़े से नमकीन पड़े होते हैं, नमकीन से लगते हैं, वो मुझे बहुत अच्छा लगता है। जब खाली टाइम में थोड़ी हल्की फुल्की भूख लगती है तो मुझे चने खाने पसंद है, मेरे फेवरेट हैं। और इसके साथ जो चुनौरी होती है, अगर आप मेरी तरफ के हैं तो वाइट वाइट जो मंदिर में प्रसाद होता है वो चिनौरी मिला के मेरे हस्बैंड खाते हैं, उनको पसंद है, पर मैं चिनौरी मिला के नहीं खाती हूँ, मैं ऐसे सिंपल ही खाती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं और हेल्दी भी होते हैं। ऐसी चीज़ें हमें खानी चाहिए।
गुड मॉर्निंग गाइस, आज है बुधवार और अभी नाश्ता नहीं किया है। सब उनको फ्री करने के बाद ही मैं आराम से बैठ के खाती हूँ, क्योंकि जल्दबाजी में वो नहीं हो पाता है, अच्छे से ब्रेकफास्ट वगैरह नहीं हो पाता है। और कल दोपहर के बाद मैंने शाम को चाय पीने के बाद मैंने कोई ब्लॉग शूट नहीं किया था और शाम को बहुत ज़्यादा इन्जॉय किया सभी लोगों ने टीवी देख के। बस एक चीज़ की है कि कमरा थोड़ा छोटा है, टीवी बड़ी है, बस अदरवाइज़ सब कुछ अच्छा है और काफ़ी अच्छा लग रहा था, सभी लोगों ने एंजॉय किया। कल मूवी भी देखी थी, फिर खाना खाया, दाल चावल बनाया था मैंने शाम को, उसके बाद फिर हम सो गए थे। मैंने कोई ब्लॉग शूट नहीं किया, बहुत ज़्यादा दिन की थकी हुई थी मैं, तो मैंने सोचा इस ब्लॉग की एंडिंग करती हूँ। और तो अभी सुबह का टाइम हो गया है, दस बज गए हैं।
थोड़ा सा लेट गए हैं हस्बैंड तो इस वजह से मैंने नाश्ता भी नहीं किया है। उनको प्रिया के स्कूल जाना था, कुछ बुक वगैरह का इशू था तो बस उसी को सॉर्ट आउट करने के लिए गए हैं और मैंने सोचा ब्लॉग की एंडिंग कर दूँ। तो चलिए इस ब्लॉग की मैं यहीं पे एंडिंग करूँगी। मिलती हूँ एक और अच्छे न्यू ब्लॉग के साथ। जब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, ख्याल रखिए, खूब सारा पानी पीजिए और खुश रहिए, सबसे बड़ी बात। तो मिलती हूँ एक और न्यू ब्लॉग में। जब तक के लिए bye bye, thank you so much.